बनना है तो गिरना तो पड़ेगा मेरे दोस्त, क्योंकि मिठाई खाने का असली मज़ा मिर्ची खाने के बाद ही पता चलता है। इसी विचार के साथ मैं प्रिया आप सभी का स्वागत करती हूँ आज की Current Affairs की क्लास में। वीडियो शुरू करने से पहले इसे लाइक, शेयर और चैनल को Subscribe करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर दें। चलिए शुरू करते हैं हमारे प्रीवियस डे के क्वेश्चन से। हमारा क्वेश्चन था the year 2021 marks how many years of the foundation of UN charter. वर्ष 2021 संयुक्त राष्ट्र चार्टर की स्थापना के कितने वर्ष हैं? हमारे ऑप्शन है 76, 79, 72, 70। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन ए 76। वर्ष 2021 में संयुक्त राष्ट्र और इसके संस्थापक चार्टर की 76वीं वर्षगांठ है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Nuri is an indigenously developed launch vehicle rocket by which country? Nuri किस देश द्वारा स्वदेश में विकसित प्रक्षेपण यान रॉकेट है? तो हमारे ऑप्शन है Turkey, South Korea, Iraq, Israel. तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन बी साउथ कोरिया। दक्षिण कोरिया ने हाल ही में अपना पहला स्वदेशी रूप से विकसित रॉकेट लॉन्च किया, जिसे कोरियाई सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल 2 या नूरी के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Name the winner of women's single title at Denmark Open 2021 badminton championship. Denmark Open 2021 badminton championship में महिला एकल खिताब की विजेता का नाम बताइए। हमारे ऑप्शन है PV Sindhu, Nozomi Okuhara, Chen Yufei, Akane Yamaguchi. तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन डी अकाना यामागुची। महिला एकल अकाना यामागुची जापान ने एन से यंग दक्षिण कोरिया को हराया। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Who among the following has been roped in as the global brand ambassador for Adidas Women's Sports? निम्नलिखित में से किसे एडिडास महिला खेलों के वैश्विक ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है? तो हमारे ऑप्शन हैं अनुष्का शर्मा, आलिया भट्ट, दीपिका पादुकोण, कंगना रनौत। तो इसका सही ऑप्शन है option C Deepika Padukone. German sportswear brand Adidas ने बॉलीवुड अभिनेत्री दीपिका पादुकोण को महिला खेलों के लिए वैश्विक एम्बेसडर बनाया है। दीपिका विश्व स्तर पर एडिडास महिलाओं का प्रतिनिधित्व करेंगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। What is the name given to the new satellite launched by China to test and verify space debris mitigation technologies? अंतरिक्ष मलबे शमन प्रौद्योगिकी के परीक्षण और सत्यापन के लिए चीन द्वारा लॉन्च किए गए नए उपग्रह का क्या नाम दिया गया है? तो हमारे ऑप्शन है शिजियान 21, हाटियन 21, Tianjun 21, Yuanwang 21। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन ए शिजियान 2021। चीन ने 24 अक्टूबर 2021 को सिजियान 21 नामक एक नया उपग्रह सफलतापूर्वक लॉन्च किया। उपग्रह का उपयोग अंतरिक्ष मलबे शमन प्रौद्योगिकियों का परीक्षण और सत्यापन करने के लिए किया जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। The anthology Writing for My Life has been released by which author? Anthology Writing for My Life का विमोचन किस लेखक द्वारा किया गया है? हमारे ऑप्शन है सलमान रुश्दी, चेतन भगत, सुधा मूर्ति, रस्किन बॉन्ड। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन डी रस्किन बॉन्ड। लेखक रस्किन बॉन्ड का संकलन राइटिंग फॉर माय लाइफ जारी किया गया है। इसमें रस्किन बॉन्ड की कुछ सबसे अनुकरणीय कहानियां, निबंध, कविताएं और यादें शामिल हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which Indian state will host the South Asian Federation Cross Country Championship and 56 National Cross Country Championship in 2022? कौन सा भारतीय राज्य 2022 में South Asian Federation Cross Country Championship और छप्पनवीं नेशनल क्रॉस कंट्री चैंपियनशिप की मेजबानी करेगा? तो हमारे ऑप्शन है गोवा, नागालैंड, तेलंगाना, आसाम। तो इसका सही ऑप्शन है option B Nagaland. 2022 South Asian Federation Cross Country Championship 15 जनवरी 2022 को कोहिमा नागालैंड में आयोजित होने वाली है। इसके अलावा छप्पनवीं नेशनल क्रॉस कंट्री चैंपियनशिप को South Asian Federation Cross Country Championship के साथ भी जोड़ा जाएगा। नागालैंड द्वारा आयोजित यह पहला राष्ट्रीय एथलेटिक्स आयोजन होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which Indian film has been named as the official entry from India for the Oscar 2022? किस भारतीय फिल्म को ऑस्कर 2022 के लिए भारत की ओर से आधिकारिक प्रविष्टि के रूप में नामित किया गया है? तो हमारे ऑप्शन हैं सरदार उधम, नत्थू मंडेला, कुंजंगल। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन डी कुंजंगल। तमिल भाषा की ड्रामा फिल्म कुंजंगल अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कक्कड़ के रूप में अनुवादित को चौरानवे अकादमी पुरस्कार ऑस्कर 2022 के लिए भारत की आधिकारिक प्रविष्टि के रूप में चुना गया है। फिल्म का निर्देशन फिल्म निर्माता विनोद राज पीएस ने किया है और विघ्नेश शिवन और नयनतारा द्वारा निर्मित है। देखते हैं हमारे आज के क्वेश्चन ऑफ द डे को, जो है Which player has won the 2021 Denmark Open Men's Single Badminton Championship? किस खिलाड़ी ने 2021 डेनमार्क ओपन पुरुष एकल बैडमिंटन चैंपियनशिप जीती है? हमारे ऑप्शन है Kento Momota, Viktor Axelsen, Chen Long, Anders Antonsen. तो इसमें से जो भी ऑप्शन आपको सही लग रहे हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। और जिन्होंने प्रीवियस क्वेश्चन का आंसर सही दिया, वेल डन, कीप डूइंग, ऐसे ही आंसर देते रहिए। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर दे, ताकि जब भी नए वीडियो डाली जाए आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.